Hello and welcome back to my channel <clears throat> Anurag law classes. तो हमने 284 तक पढ़ लिया था, अब हम आगे पढ़ेंगे। इसमें बता रखा है कि कमीशन कब बनाते हैं, जब विटनेस का एग्जामिनेशन करना होता है। तो 284 में हमें बता रखा है कि जब इंक्वायरी, ट्रायल या कोई अदर प्रोसीडिंग हो रही है और कोर्ट को लगता है कि एग्जामिनेशन ज़रूरी है विटनेस की, और किस लिए ज़रूरी है, ताकि जस्टिस हो सके, है ना। तो वो विटनेस को और क्या कहते हैं, विटनेस की एग्जामिनेशन ज़रूरी है। मगर विटनेस क्या कहते हैं, ऐसा है कि जो अनरीजनेबल, क्या कहते हैं, अनरीजनेबल डिले करे, इनकन्वीनियंस करे या कोर्ट को एक्सपेंस पहुंचाए फालतू में, ठीक है, तो उसका एग्जामिनेशन नहीं ले सकते विटनेस का। मगर इन केस के सर्कमस्टांसेस पे विटनेस का एग्जामिनेशन नहीं लिया जा रहा है, तो कोर्ट और जो मजिस्ट्रेट है वो उसकी अटेंडेंस डिस्पेंस कर देगा और एक कमीशन बनाएगा किसके लिए, एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस के लिए। तो इसमें प्रोवाइडेड में हमें दे रखा है कि जब एग्जामिनेशन होगा प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, गवर्नर या एडमिनिस्ट्रेटर जो होते हैं यूनियन टेरिटरी के, उनका अगर विटनेस के लिए एग्जामिनेशन होगा तो उनके लिए कमीशन बनाया जाएगा। इसमें हमें सब क्लॉज टू में दे रखा है कि जब कमीशन इशू किया गया, ठीक है, एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस के लिए, तो कोर्ट उसमें जो रीजनेबल जो रीजनेबल एक्सपेंस होते हैं कोर्ट उसमें वो अमाउंट भी डालेगा जो कि प्रोसिक्यूशन को पेड किया जाएगा। तो इसमें हमें 285 में बता रखा है कि कमीशन किस किस के, किसको इशू किया जाएगा। तो कमीशन जो है पहला तो जो इस कोड के अंदर जो इशू किया जाएगा विटनेस को, तो वो टेरिटरी में होना चाहिए पहला तो, विद इन द टेरिटरी होना चाहिए कोड की, जहाँ तक ये कोड अप्लाई होता है। और वो इशू किया जाएगा, जो डायरेक्ट किया जाएगा वो चीफ चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और चीफ जुडिशल मजिस्ट्रेट को वो आ, क्या कहते हैं डायरेक्ट किया जाएगा, जिनके लोकल जुरिस्डिक्शन में वो विटनेस हैगा। तो हमें क्लॉज टू में बता रखा है कि जब क्या कहते हैं विटनेस जो है इंडिया में, इंडिया में विटनेस जो है इंडिया में रहता है, मगर जो वो उस स्टेट में रहता है जहाँ पे ये कोड अप्लाई नहीं होता है, जहाँ पे ये कोड एक्सटेंड नहीं होता है, तब क्या होगा, तब क्या कहते हैं कोर्ट जो है कमीशन जो है डायरेक्ट कर देगा वहाँ की, वहाँ की सेंट्रल गवर्नमेंट को, और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वहाँ की कोर्ट को या वहाँ के कोर्ट के ऑफिसर को बाय नोटिफिकेशन स्पेसिफाई कर देगी कि इस विटनेस के लिए कमीशन इशू करना है। ठीक है, और इसमें थर्ड में बता रखा है कि अगर विटनेस जो है वो कंट्री में रहता है जो कि इंडिया नहीं है, दूसरी कंट्री है या फिर या फिर इंडिया से बाहर कोई कंट्री है तो अरेंजमेंट किए जाएँगे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। ठीक है, अरेंजमेंट किए जाएँगे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ताकि उसका जो एविडेंस है उस विटनेस से लिए जा सके। ठीक है, और ये बाय नोटिफिकेशन होगा और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स बनाएगी। तो हमें 286 में बता रखा है एग्जीक्यूशन ऑफ कमीशन के कमीशन का एग्जीक्यूशन कैसे होगा। तो इसमें जब आ, क्या कहते हैं रिसीप्ट मिल जाएगी कमीशन की तो चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या सीजेएम जो चीफ जुडिशल मजिस्ट्रेट होता है वो समन करेगी विटनेस को। और विटनेस को समन करने के बाद जो विटनेस से प्रोसीड करेगी फिर या तो विटनेस को समन करेगी या फिर विटनेस के प्लेस पे जाएगी और उससे उससे एविडेंस लेगी, जो भी एविडेंस उससे लिए जाने हैं। और इसमें एविडेंस में जो लिए लेगी कोर्ट तो उस कोर्ट के पास कौन सी पावर होंगी, जो जो पावर वो वारंट केस और ट्रायल केस में होती हैं, वो पावर कोर्ट के पास होंगी। अब हमें 287 में बता रखा है कि पार्टी जो है वो विटनेस को एग्जामिन कर सकती हैं। तो इसमें पार्टी जो है विटनेस को कैसे कैसे एग्जामिन करेगी कि जब कमीशन इशू किया गया और कमीशन इशू करने के बाद जो भी इंटेरोगेटरीज थे वो राइटिंग में लिखी जाएगी और वो कोर्ट को दी जाएगी। और फिर कोर्ट जो है उन जो कोर्ट को रेलिवेंट लगती हैं, जो कोर्ट को रेलिवेंट इशू लगते हैं, वो कमीशन को डायरेक्ट करेगी कि ये आप ये जो है आप विटनेस से पूछ सकते हैं। तो आप विटनेस से फिर वो चीज़ इंटेरोगेशन विटनेस से फिर फिर एग्जामिन किया जाएगा और इन, उन जो इंटेरोगेटरीज लिखी गई थी, जो लिखित में उनसे इंटेरोगेटरीज ली गई थी पार्टीज़ द्वारा, उसके ऊपर विटनेस को एग्जामिन किया जाएगा। और इसमें आगे हमें बता रखा है कि जहाँ पे पार्टी जो है अपीयर होती है कोर्ट और मजिस्ट्रेट के सामने प्लीडर द्वारा, ठीक है, और जो पर्सन है, जो क्या कहते हैं पर्सन है वो क्या कहते हैं कस्टडी में नहीं है, ये प्लीडर द्वारा अपीयर होती है और वो कस्टडी में नहीं है, तो उसे एग्जामिन, क्रॉस एग्जामिन और री एग्जामिन किया जा सकता है विटनेस द्वारा, पार्टी को विटनेस द्वारा एग्जामिन किया जा सकता है।
तो सेक्शन 288 में हमें बता रखा है रिटर्न ऑफ कमीशन। तो रिटर्न ऑफ कमीशन में हमें बता रखा है कि जब कोई कमीशन 284 के अंडर में इशू किया गया, ठीक है, और इशू होने के बाद उसे ड्यूली एग्जीक्यूट कर दिया गया उस कमीशन को, कि उसने, उस कमीशन ने विटनेस का एग्जामिनेशन ले लिया जिन विटनेस का एग्जामिनेशन उसे लेना था, ठीक है, और तो वो तो वो क्या कहते हैं रिटर्न आएगा कमीशन और वो डी डिपोजिशन बनाएगा विटनेस पे, जो विटनेस के द्वारा जो भी जो भी विटनेस द्वारा स्टेटमेंट दी गई है उन्हें फिर डिपोजिशन कहा जाएगा। और वो जो डिपोजिशन है वो हर टाइम इंस्पेक्शन ऑफ पार्टीज़ के लिए खुला रहेगा। तो सेक्शन 289 में हमें बता रखा है एडजॉर्नमेंट ऑफ प्रोसीडिंग। तो इसमें क्या कहते हैं कोर्ट जो है एडजर्न कर देगी प्रोसीडिंग को स्पेसिफाइड टाइम के लिए, जब तक कि कमीशन का एग्जीक्यूशन नहीं हो जाता या फिर कमीशन का रिटर्न नहीं हो जाता, तब तक कोर्ट क्या कहते हैं एडजॉर्न कर देगी प्रोसीडिंग को। तो हमें सेक्शन 291 में बता रखा है कि जब कोई मेडिकल विटनेस डिपोजिशन बन जाता है तब क्या होता है। तो डिपोजिशन जब मेडिकल विटनेस बन जाता है या सिविल सर्जन को डिपोजिशन बनाया जाता है तो या तो वो उसके उसके लिए एविडेंस लिए गए हैं एक्यूज्ड की प्रेजेंस में, या फिर कमीशन के द्वारा उससे उससे मेडिकल विटनेस से एविडेंस लिए गए हैं, ठीक है। तो वो तो जिस भी इंक्वायरी और अदर प्रोसीडिंग जो ट्रायल के लिए एविडेंस लिए गए थे उनमें वो एविडेंस यूज़ किए जाएँगे और उस डिपोनेंट को विटनेस नहीं माना जाएगा। और इसमें अगर कोर्ट को लगता है तो वो किसी भी डिपोनेंट को एग्जामिन कर सकती है कि वो इस सब्जेक्ट मैटर पे जो वो डिपोजिशन दे रहा है वो सही डिपोजिशन दे रहा है या नहीं दे रहा है, ठीक है। तो सेक्शन 291 ए में हमें बता रखा है आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट। तो इसमें जो मजिस्ट्रेट द्वारा कोई डॉक्यूमेंट है, ठीक है, इसमें हमें बता रखा है कि कोई मजिस्ट्रेट द्वारा डॉक्यूमेंट है और वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के हैंड में आइडेंटिफाइड करी गई है, मतलब उन उसके द्वारा वो बनाई गई है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट द्वारा किसी पर्सन या प्रॉपर्टी के ऊपर, ठीक है। तो उसको एविडेंस के रूप में लिया जा सकता है इंक्वायरी, ट्रायल या किसी भी प्रोसीडिंग में, मगर मजिस्ट्रेट को विटनेस के रूप में नहीं बुलाया जा सकता। इसमें प्रोवाइडेड में हमें बता रखा है कि जो रिपोर्ट है जिस जो स्टेटमेंट कंटेन करती है किसी सस्पेक्ट या विटनेस की, ठीक है, और वो जो सस्पेक्ट और विटनेस की स्टेटमेंट कंटेन करती है और वो जो स्टेटमेंट है वो section twenty one, thirty two, thirty three, one fifty five या one fifty seven Indian evidence act में आते हैं। तो जो स्टेटमेंट है वो इन सेक्शन द्वारा, इन सेक्शन में जो प्रोविज़न दे रखे हैं, इन प्रोविज़न द्वारा रिकॉर्ड की जाएगी, ना कि जो इस चैप्टर में दे रखे हैं उसके द्वारा। ठीक है, सेकंड में हमें सेकंड क्लॉज में बता रखा है कि कोर्ट को अगर लगता है कि जो कोर्ट को अगर लगता है कि प्रोसिक्यूशन और एक्यूज्ड के लिए अगर ये सही है तो वो मजिस्ट्रेट को समन कर सकती है और एग्जामिन कर सकती है कि जो मजिस्ट्रेट ने ये रिपोर्ट बनाई है क्या ये रिपोर्ट सही है या गलत है। तो सेक्शन 292 में हमें बता रखा है कि evidence of officer of mint, तो इसमें जो है जैसे हमने ऊपर वाला सेक्शन पढ़ा ये भी सेम वैसी है कि अगर कोई ऑफिसर है मिंट का, है ना, या तो वो मिंट का ऑफिसर है या फिर नोट प्रिंटिंग प्रेस का कोई ऑफिसर है और उनने कोई रिपोर्ट बनाई है तो वो रिपोर्ट जो है एग्जामिनेशन के लिए इस्तेमाल की जा सकती है किसी भी विटनेस की, और वो इंक्वायरी और किसी ट्रायल में वो यूज़ की जा सकती है, मगर जो ऑफिसर ने वो रिपोर्ट बनाई है उसे विटनेस के रूप में नहीं देखा जाएगा। सेकंड में हमें वही बता रखा है कि अगर कोर्ट को लगता है तो वो समन और एग्जामिन कर सकती है उस, उस पर्सन को जिसने वो रिपोर्ट बनाई है, जिस ऑफिसर ने वो रिपोर्ट बनाई है। ठीक है, और इसमें नेक्स्ट सेकंड के प्रोवाइडेड में हमें दे रखा है कि जो वो ऑफिसर है उसे समन इसलिए नहीं किया जाएगा कि वो रिपोर्ट किस बेस पे उनने बनाई है, उस पे उसे नहीं बुलाया जाएगा। तो सेक्शन 293 में हमें बता रखा है कि जब किसी साइंटिफिक एक्सपर्ट के किसी गवर्नमेंट साइंटिफिक एक्सपर्ट द्वारा कोई रिपोर्ट बनाई गई है तब, तो किसी गवर्नमेंट साइंटिफिक एक्सपर्ट द्वारा कोई, कोई डॉक्यूमेंट है उसकी रिपोर्ट बनाई गई है तो वो रिपोर्ट भी आ, क्या कहते हैं एविडेंस के रूप में इस्तेमाल की जा सकती है। और अगर कोर्ट को लगता है तो वो तो क्या कहते हैं वो एग्जामिनेशन और एनालिसिस करवा सकते हैं रिपोर्ट का, और वो एविडेंस के लिए इस्तेमाल में की जा सकती है किसी भी इंक्वायरी, ट्रायल और अदर प्रोसीडिंग में। और अगर कोर्ट को लगता है कि ये जस्टिस के लिए ज़रूरी है तो वो समन कर सकता है उस एक्सपर्ट को जिसमें कि उसने जो सब्जेक्ट मैटर है उस रिपोर्ट के ऊपर, उसके लिए उसे वो समन कर सकता है। और इसमें थर्ड क्लॉज में हमें बता रखा है कि जो एक्सपर्ट को समन किया जाएगा अगर कोर्ट द्वारा, ठीक है, और वो अनेबल है पर्सनली को पर्सनली अटेंड करने के लिए, तो वो किसी भी रेस्पॉन्सिबल ऑफिसर को आ, क्या कहते हैं रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर को जो कि उसके अंडर में काम कर रहा है उसे वो डिप्यूट कर सकता है कि वो अटेंड करे कोर्ट की प्रोसीडिंग को। और हमें सब सेक्शन फोर में बता रखा है कि ये फॉलोइंग पीपल जो हैं ये साइंटिफिक गवर्नमेंट साइंटिफिक एक्सपर्ट होंगे। तो इसमें केमिकल एग्जामिनर और असिस्टेंट केमिकल एग्जामिनर, ठीक है, चीफ कंट्रोलर ऑफ एक्सप्लोसिव, ये साइंटिफिक एक्सपर्ट होगा। Director of fingerprint, director of Haffkine Institute Bombay, director assistant director central forensic laboratory और सेरोलॉजिस्ट ऑफ गवर्नमेंट और any other government scientific expert. तो ये सब साइंटिफिक एक्सपर्ट होंगे। तो सेक्शन 295 में हमें बता रखा है कि जब किसी पब्लिक सर्वेंट के पब्लिक सर्वेंट के ख़िलाफ़ कोई एप्लीकेशन लगाई गई है, किसी पब्लिक सर्वेंट के ख़िलाफ़ एप्लीकेशन लगाई गई है और उसके खिल पब्लिक सर्वेंट के ख़िलाफ़ कोई एलिगेशन लगाई जाती है, तो उस एलिगेशन के जो फैक्ट हैं वो प्रूव करने के लिए पब्लिक सर्वेंट के ख़िलाफ़ एफिडेविट लगाना पड़ेगा। तो सेक्शन 297 पे अब हम आ गए हैं। इसमें हमें बताया गया है कि किन अथॉरिटीज़ के सामने एफिडेविट को स्वॉर्न किया जाएगा। तो इसमें हमें बता रखा है कि एफिडेविट जो है स्वॉर्न और अफर्म किया जाएगा। कोई भी जज जो है, जज जो है उसे एफिडेविट को अफर्म कर सकता है या फिर कोई भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कर सकता है, कमिश्नर ऑफ ओथ कर सकता है या फिर नोटरी पब्लिक इसे कर सकता है एफिडेविट को। और जो भी एफिडेविट में बातें कही जाएंगी वो डिपोनेंट द्वारा सारी की सारी सच होनी चाहिए, ठीक है। और अगर कोर्ट को कोई कोर्ट को लगता है कि कोई इरेलीवेंट या फिर स्कैंडलस मैटर है एफिडेविट में, तो वो कोर्ट उसे स्ट्रक डाउन या हटा सकती है। तो सेक्शन नंबर 298 में हमें बता रखा है कि प्रीवियस कन्विक्शन या फिर एक्विटल कैसे प्रूव किया जाएगा किसी भी पर्सन का। तो इसमें पहले ए में हमें बता रखा है कि एक्सट्रैक्ट सर्टिफाइड जो कॉपी होगी, जो भी ऑफिसर द्वारा, जिस भी ऑफिसर के कस्टडी में वो पर्सन होगा, तो उस पर्सन द्वारा उस उस ऑफिसर से कस्टडी के रिकॉर्ड लिए जाएंगे कोर्ट में कन्विक्शन और एक्विटल के जो भी हुए थे, ठीक है, या फिर उससे जो भी ऑर्डर की जो कॉपी होगी वो उससे ले ली जाएगी। और बी में हमें बता रखा है कि अगर कन्विक्शन है और तो वो कन्विक्शन है तो जो भी कॉपी होगी सर्टिफाइड सर्टिफाइड जो कॉपी होगी वो जेलर द्वारा ली जाएगी, जिससे कि उसका प्रीवियस कन्विक्शन प्रूव कर दिया जाएगा, या फिर उसका कोई वारंट होगा या फिर कोई प्रोडक्शन प्रोडक्शन द्वारा कोई वो आया होगा तो उससे वो ले लिया जाएगा। तो अब हम आ गए हैं अपने नए चैप्टर पे, चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर, और इसमें है general provision as to inquiry और ट्रायल। तो इसमें इंक्वायरी और ट्रायल के जनरल प्रोविज़न दे रखे हैं चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर में। तो इसमें पहला सेक्शन है सेक्शन नंबर थ्री हंड्रेड। इसमें बता रखा है कि अगर एक पर्सन को एक बार कन्विक्ट या एक्विट कर दिया गया है तो उसके ऊपर कोई तो, कोई तो उसके ऊपर दूसरा ऑफेंस का सेम केस नहीं लगाया जाए, तो उसके ऊपर सेम ऑफेंस का दूसरा केस नहीं लगाया जाएगा। इसे हम डबल जियोपार्डी भी कहते हैं, जो हमें आर्टिकल ट्वेंटी की आर्टिकल ट्वेंटी सब आर्टिकल टू में दे रखा है। और सीपीसी में हमें ये सेक्शन इलेवन में और इंडियन एविडेंस एक्ट में ये फोर्टी, सेक्शन फोर्टी में हमें बता रखा है। इसमें हमें बता रखा है कि अगर कोई एक पर्सन है और वो कॉम्पिटेंट कोर्ट द्वारा कन्विक्ट या एक्विट कर दिया गया है तो उसी उसी सेम चीज़ के ऊपर, उसी सेम ऑफेंस के ऊपर उसके ऊपर फिर से केस नहीं लाया जाएगा। ठीक है। और एक हमें इसके एक्सप्लेनेशन में भी एक बात बता रखी है कि अगर डिस कंप्लेन का डिसमिसल हो गया है या फिर एक्यूज्ड को डिस्चार्ज कर दिया गया है तो वो एक्विटल नहीं माना जाएगा इस सेक्शन के अंदर। तो सेक्शन नंबर 301 में हमें बता रखा है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर के अपीयरेंस के बारे में इसमें हमें बता रखा है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर और एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर अगर अगर कोई भी कोर्ट के अंदर केस चल रहा है और कोर्ट ने उन्हें किसी केस में अपॉइंट कर रखा है पब्लिक प्रोसिक्यूटर या असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर को, तो वो विदाउट रिटन अथॉरिटी कोर्ट में अपीयर और प्लीड कर सकते हैं। और अगर अपीयर और प्लीड कर रहे हैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर या एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर और कोई पर्सन है, उसने प्राइवेट पर्सन ने कोई प्लीडर प्लीडर अगर रखा हुआ है, प्राइवेट प्लीडर अपना रखा हुआ है और वो प्लीडर से कहता है कि आपको ये काम करना है, कि ये डायरेक्शन करनी है, ठीक है, तो वो प्रोसिक्यूशन जो कंडक्ट किया जाएगा वो पब्लिक प्रो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के डायरेक्शन में कंडक्ट किया जाएगा।
तो सेक्शन 302 में हमें बता रखा है कि सेक्शन नंबर 302 में हमें बता रखा है कि परमिशन टू कंडक्ट प्रोसिक्यूशन के प्रोसिक्यूशन को कंडक्ट करने के लिए परमिशन कब लेनी पड़ेगी। तो इसमें अगर कोई मजिस्ट्रेट है वो इंक्वायरी कर रहा है या ट्राई कर रहा है किसी केस को और प्रोसिक्यूशन कंडक्ट किया जा रहा है किसी पर्सन द्वारा, है ना, और वो कोई दूसरा पर्सन है जो कि ये हमें नीचे दे रखे हैं advocate general, government advocate, public prosecutor या असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर से अलग है, तो वो अलग जो पर्सन होगा वो पुलिस ऑफिसर हो सकता है, मगर वो इंस्पेक्टर की रैंक से कम नहीं होना चाहिए, मिनिमम वो इंस्पेक्टर होना चाहिए। इसमें प्रोवाइडेड में बता रखा है कि पुलिस ऑफिसर जो है वो पुलिस ऑफिसर नहीं होगा जिसने जो कि जो कि प्रोसिक्यूशन के इन्वेस्टिगेशन में उसने अगर भाग लिया है तो उस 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 पुलिस ऑफिसर को प्रोसिक्यूशन कंडक्ट नहीं करने दिया जाएगा। और इसमें कंडक्ट जो है प्रोसिक्यूशन पर्सनली भी कर सकता है या फिर अपने किसी प्लीडर द्वारा प्रोसिक्यूशन को कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो सेक्शन 303 बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसमें हमें बता रखा है कि कोई भी पर्सन है जिसके खिलाफ प्रोसीडिंग दाखिल करी गई है, जिसके खिलाफ प्रोसीडिंग इंस्टीट्यूट करी गई है, तो उसके पास राइट है कि वो अपने कि वो अपने आप को डिफेंड कर सके प्लीडर के द्वारा, वो भी और प्लीडर उसकी चॉइस का हो सकता है। तो सेक्शन हंड्रेड थ्री three hundred four में, सेक्शन थ्री हंड्रेड फोर में हमें बता रखा है लीगल एड के बारे में। इसमें हमें बता रखा है कि अगर कोई एक्यूज्ड है और वो एक्यूज्ड जो है कोर्ट में अपीयर होता है और कोर्ट को लगता है कि इस एक्यूज्ड के पास सफिशिएंट मीन नहीं है प्लीडर प्लीडर रखने के, तो कोर्ट उसे प्लीडर करवाएगी, उसे कोर्ट जो है वकील करवाएगी और वो जो वकील होगा वो स्टेट के खर्चों पे वकील रखा जाएगा। तो सेक्शन हंड्रेड सेक्शन 305 में हमें बता रखा है कि अगर कॉरपोरेशन है या फिर कोई सोसाइटी एक्यूज्ड है तो कैसे उसके खिलाफ प्रोसीडिंग चलाई जाएगी। तो इसमें पहले हमें बता रखा है कि कॉरपोरेशन और सोसाइटी वो सोसाइटी है जो कि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में है, और अगर कोई कॉरपोरेशन एक्यूज्ड पर्सन है तो वो अपॉइंट करेगी किसी भी रिप्रेजेंटेटिव को जो कि इंक्वायरी ट्रायल में, जो कि इंक्वायरी ट्रायल में जाएगा और वो उसमें उसे जो है सील ऑफ कॉरपोरेशन के साथ उसे रिप्रेजेंटेटिव के रूप में कॉरपोरेशन चुनेगी।
और इसमें हमें सब सेक्शन सिक्स में हमें बता रखा है कि अगर क्या कहते हैं कोई क्वेश्चन आता है, अगर कोई क्वेश्चन अराइज होता है, अगर कोई क्वेश्चन अराइज होता है कि कोई जो पर्सन है जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ कॉरपोरेशन के रूप में रखा गया है इंक्वायरी या ट्रायल के, इंक्वायरी और ट्रायल के रूप में, तो वो प, तो वो पर्सन के रिप्रेजेंटेटिव है या नहीं है, तो ये जो क्वेश्चन है वो कोर्ट द्वारा डिटरमाइन किया जाएगा। तो अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.